भी माँ बच्चे को जन्म देती है तो एक चीज़ सोचती है, मेरे बच्चे की लाइफ में कभी कोई प्रॉब्लम ना आए, इसकी लाइफ वर्ल्ड की बेस्ट लाइफ बन जाए। और अगर ऐसा ही रावण ने सोचा अपने पुत्र के बारे में तो क्या गलत है भला। <laughs> ये बात कहाँ से आई, सोच में पड़ गए आप। मेघनाथ के जन्म से पहले रावण ने सोचा कि क्यों ना उसके सारे नक्षत्र और ग्रहों को पहले से ही अच्छा रखा जाए। जैसे कि बहुत सारे लोग बच्चे की डिलीवरी के पहले ही डेट निकाल लेते हैं और उसी डेट पर बच्चे की डिलीवरी कराते हैं ताकि उसको बेस्ट टाइम और बेस्ट डेट मिल सके। सिमिलरली रावण ने भी किया। <laughs> मेघनाथ के जन्म के पहले सारे प्लैनेट, सारे ग्रह धरती पर आ गए, लेकिन शनि भगवान नहीं आए। शनि भगवान को ज़बरदस्ती लाया गया और उन्हें कारागार में बंद कर दिया गया। जब सीता से मिलने हनुमान जी आए तब उन्होंने किसी की कराहने की आवाज़ सुनी और तब उन्हें पता चला कि शनि महाराज तो कारागार में कैद हैं। चोटिल शरीर के साथ वो अंदर करा रहे थे। हनुमान जी उनकी मदद करने गए और वहां उन्हें तिल का तेल लगा के उनके दर्द पर राहत पहुंचाई। तभी से शनि महाराज ने एक आशीर्वाद दिया हनुमान जी को कि जो भी कलयुग में तुम्हारी प्रार्थना करेगा मैं उसे कभी तकलीफ नहीं दूंगा। हाँ जी हाँ, आज का टॉपिक है Saturn के ऊपर, यानी number8 के ऊपर। और जो मैंने इतनी बार कह दिया है कि number8 बहुत सारे मत लीजिए mobile में, number8 वाले लोगों को struggle एंड डिलेज देखने पड़ते हैं, उसका साइंस क्या है वो डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। Let's move. आज मैं इस, अ, प्लेटफॉर्म पे, इस ब्लॉग में ये डिस्कस करूंगी कि why number8 is difficult, why number 8, 17 and 26 people are having problems, they are having delays, obstacles and hurdles in their life. हाँ, बट ये पूरी तरह से सच भी नहीं है, इसे आज हम पूरी तरह से डिस्कस करेंगे। आप हाल में ही काफ़ी सारे वेब सीरीज़ आते हैं, उसमें से किसी वेब सीरीज़ में मैंने इन्फिनिटी का एक साइन देखा था। इन्फिनिटी का साइन कैसा होता है, जहाँ से शुरू होता है वहीं आके ख़त्म होता है और वो बार-बार वैसा होता रहता है। सिमिलरली number8 भी एक इन्फिनिटी के साइन जैसा ही है। तो इससे क्या पता चलता है, ऐसे लोग किसी भी काम को जब तक ना कर ले मानेंगे नहीं। जी बिल्कुल, एग्जाम्पल के तौर पर नरेंद्र मोदी हैं। दूसरी एक और पर्सनालिटी का मैं नाम लेती हूँ, वो है मदर टेरेसा। उनकी भी लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आई, मगर क्या उन्होंने हार मानी थी? नहीं। फिर भी number8 को हम क्यों अवॉइड करते हैं, क्यों ये एक स्ट्रगलिंग प्लैनेट माना जाता है, इस पर एक और डिस्कशन आज के इस वीडियो में। आपने Saturn का प्लैनेट का जो सिंबल है, अगर ज्योग्राफी की बुक में देखा होगा तो देखेंगे उसके बाहर एक चक्र बना हुआ है। ये चक्र कुछ और नहीं बस बल्कि एक, अ, क्या बोलते हैं, डस्ट का एक बादल है जो उसके इर्द गिर्द होता है। ऐसे ही ये लोग भी होते हैं। अक्सर इनको देखने वाले लोग ये कंफ्यूज कर जाते हैं कि ये स्वीट भी हो सकते हैं, यानी दिखने से ये लोग थोड़े स्ट्रिक्ट नजर आते हैं। 8, 17 और 26 को Born होने वाले लोग ज़्यादा करके अपनी बात को टू द पॉइंट बोलना पसंद करते हैं और जब तक आपको कन्विंस ना कर ले मानते नहीं है। इसके पीछे कारण क्या है? सबसे ज़्यादा टाइम लगता है Saturn को अपना ऑर्बिट कंप्लीट करने में, दैट इज सवा दो साल।
जबकि सबसे कम समय लगता है मून को, यानी मून वाले लोग मूडी और Saturn वाले लोग स्ट्रिक्ट होते हैं। हार्डवर्क के बिना इन्हें लाइफ में कुछ भी नहीं मिला, इसलिए इन्हें हार्डवर्क पे बिलीव है। और क्यों ना हो, जब आप बहुत मेहनत करके कोई चीज़ बनाते हैं ना तो उसका मज़ा ही कुछ और है। फॉर एग्जाम्पल बिरयानी कितनी देर में बनती है और उसका टेस्ट भी देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा होता है। सिमिलरली ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो मिठाइयाँ बनती हैं, जो बहुत सारे रेसिपीज़ होती हैं जो काफ़ी टाइम टेकिंग होती हैं, वो अक्सर टेस्टी होती है। सो, इसी तरह से Saturn के लोग भी थोड़े से डिफ़िकल्ट होते हैं। भले ही इनकी लाइफ में कितनी भी परेशानियां आए, लेकिन उनका सामना करने की इन्हें बचपन से आदत होती है। जिसने बचपन में ही काफ़ी तूफानों का सामना कर लिया हो वो भला क्या डरेंगे आंधियों से। कुछ ऐसी सोच रखने वाले होते हैं Saturn वाले लोग। इनकी सबसे बड़ी दुश्मन अगर किसी को मैं मानती हूँ तो मैं मानती हूँ जल्दबाजी को, दूसरा इनके गुस्से को, क्योंकि ये गुस्सा जब करते हैं तो भूल जाते हैं क्या बोल रहे हैं। इससे इन्हें बचना चाहिए। ये लोग पता नहीं ऑटोमेटिकली ब्लैक कलर लवर बन जाते हैं। अक्सर ब्लैक कलर्स में आप इन्हें देख सकते हैं। और रिजिडिटी तो इनके बहुत फेवरेट होती है। They are very rigid. Rigidity इसलिए क्योंकि इन्हें नॉलेज बहुत है। दे आर वेरी एनालिटिकल और किसी भी बात की तह तक जाकर उसके बारे में पता लगाने में काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं। जज के कोट का कलर भी काला होता है और लॉयर्स का भी ब्लैक, जो उनका क्लोथ है वो ब्लैक होता है। इसी तरह ये लोग भी जजमेंट में बेस्ट होते हैं। चाहे हार हो या जीत हो, जजमेंट तो सच की होनी चाहिए। इसी के लिए अक्सर अपनी बात को कन्विंस करते हुए नजर आते हैं। इसलिए मुझे लगता है जो Saturn वाले लोग होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं अगर वो किसी गवर्नमेंट जॉब में हो या जज की चेयर पर हो या एक अच्छे लॉयर हो या फिर पॉलिटिकल फील्ड में हो। They are highly good in that. क्योंकि अगर आप में पावर है अपनी बात को कन्विंस करने की तो कन्विंस करने वाली जगह पे भी पहुंच जाइए और हमेशा सही का साथ दीजिए। एक चीज़ जो इनकी और दुश्मन होती है वो है एडिक्शन। अगर किसी चीज़ की इनको एडिक्शन लग जाए, चाहे वो स्टॉक मार्केट ही क्यों ना हो, छूटने वाली नहीं है। <laughs> इनके रिश्ते भी अक्सर इन्हीं वजहों से ख़राब होते हैं। या तो वो किसी चीज़ की आदत की वजह से ख़राब होते हैं, या इनकी रिजिडिटी की वजह से, या इनकी अननेसेसरी स्ट्रिक्टनेस की वजह से। इससे इन्हें परहेज करना चाहिए। और जब mobile number में number8 आ जाता है तो वही सारी क्वालिटीज़ वो आप में लाना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से हमें लाइफ में रिजिडिटी अपनानी पड़ती है, हार्ड वर्क ज़्यादा करना पड़ता है। अब हमें आदत तो होती नहीं है, लेकिन अगर बार बार कॉल करो और काम ना बने तो इंसान का दिमाग फट जाता है। इसलिए मैंने अपने कई सारे वीडियोस में बताया कि number8 को कोशिश करें एक ही बार रखें, बहुत सारे number8 की आपको ज़रूरत नहीं है। बट हाँ, मैं बताती हूँ कुछ ऐसे कंट्रीज़ भी हैं जहाँ number8 के फ्लैट बहुत महंगे कीमतों पे बिकते हैं, वो बहुत इसे लकी मानते हैं और number8 को वो बिल्कुल बुरा प्लैनेट नहीं मानते हैं। इसका रीज़न है वहाँ के साइंसेज ने इसे पाया है कि ये जो प्लैनेट है ये प्लैनेट है स्टेबिलिटी का, इसकी स्टेबिलिटी अच्छी है, तो ये लोग स्टेबल बहुत होते हैं। अगर कोई बात की कमिटमेंट कर देंगे ना आपको, कभी भी छोड़कर नहीं जाएंगे, वो उसे पूरा करने की ताकत रखते हैं।
प्यार में बहुत कच्चे होते हैं, काफ़ी ऑब्सेस्ड हो जाते हैं और स्टॉक करते हैं और लोगों को अपनी बात मनवाने के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं, खुद भी कुएं में कूद सकते हैं, ऐसी पावर होती है। सो, मुझे लगता है कि अगर Saturn को आप ठीक से समझें तो इसके बेनिफिट्स भी उठा सकते हैं। सो, इससे बिल्कुल डरिए मत, बल्कि ये कर्मा और अबंडेंस का प्लानट है। तो जो लोग हम जो भी काम करते हैं, कभी-कभी आपने सुना होगा लोग बोलते हैं पता नहीं कौन से काम किए थे जो ये सब मिल गया। <laughs> इसका मतलब क्या आपको खुद पता है कि आपने कुछ बुरे काम तो ज़रूर किए हैं, राइट? सिमिलरली अगर आपने कोई बुरा काम किया है, चीटिंग की, झूठ बोला, ठगा किसी को, किसी का दिल तोड़ा, किसी के पैसे ले लिए और लौटा नहीं रहे, तो karma will return you with the full of baggage. यानी आपको Saturn भगवान मल्टीप्लाई करके देने वाले हैं। सो मेक श्योर कि आप जब भी कोई काम करें किसी का कभी भी मुनाफा ना मारें। अगर आप किसी से एस्ट्रोलॉजी भी करवा रहे हैं, उन्हें कम से कम एक स्मॉल डोनेशन ज़रूर दे दें। अगर कोई आपके दरवाजे पे खड़ा है उसे एटलीस्ट चाय पिला दे। अगर एक जानवर भी आपकी तरफ देख रहा है उसे एक ब्रेड का पीस खिला दे। याद रखें कौन सा इंसान किस रूप में हमारे पास आया हमें पता नहीं होता। भगवान कभी भी भगवान के रूप में हमारे पास नहीं आते, वो अक्सर किसी ऐसे रूप में आते हैं जहां आप उन्हें पहचान नहीं सकते। So karma says this, yes, luck works where karma works. इसीलिए लक और कर्म का जो साथ है वो हमेशा साथ रहेगा, वो हमेशा एक दूसरे के साथ रिवर्सिबल काम करते रहेंगे। मेहनत से लगते हैं चौके और किस्मत से मिलते हैं मौके, इसको हमेशा उठाते ही रहिए। और अगर अपने Saturn को अच्छा रखना चाहते हैं, जिनका Saturn बुरा होगा वो कुछ सिम्टम्स देख लीजिए। अगर आपके mobile में भी बहुत सारे एट है तो सिम्टम्स देखिए। पैरों में दर्द होना, काम का डिले होना, बहुत ज़्यादा मेहनत करके लिटिल रिजल्ट्स मिलना, और कई बार एक ही बात को समझाते समझाते थक जाइएगा मगर सामने वाला आपको मिसअंडरस्टैंड ही करेगा, हमेशा डिफेम करेगा। आपके डेप्ट्स हो सकते हैं क्योंकि अगर आप कर्ज में गए तो बहुत अंदर चले जाएंगे। सो, इन चीज़ों को फॉलो करें एंड रिस्पेक्ट Saturn, और हमेशा विश्वास करें अगर आपने अच्छे काम किए हैं, मैं अगर आपको आज हेल्प कर रही हूँ तो मुझे इसके रिजल्ट्स मिलेंगे, ये मुझे पता है, राइट? सिमिलरली आपके अगर पैरों में दर्द होता है, आपको जॉइंट पेन रहती है, आपको बैकएक रहती है, आपको किसी तरह का अनजाना डर सताता है, आपको मेंटल टेंशन रहती है और आप रात को सो नहीं पाते, this is all because of Saturn. So क्या करिएगा, हनुमान चालीसा पढ़िए। सेकेंड रेमेडी क्या हो सकती है, जो स्ट्रीट एनिमल्स हैं उनको फीड कीजिए, जूठन नहीं करना है, उनको ब्रेड या बिस्किट का पैकेट फीड कीजिए।
थर्ड क्या करेंगे, जो ओल्ड एज के लोग हैं उनको एटलीस्ट ठंड में कंबल, गर्मी में चाय ही डोनेट कर दीजिए। <laughs> और हमेशा मदद करने के मौके ढूंढिए। The more you help people the more universe will return. It's my promise to you all. Hope आप आज के वीडियो को स्मॉल प्रिसाइज वे में समझ गए होंगे। आपके क्वेश्चंस का बहुत सारा स्वागत है और प्लीज़ दिल खोल के क्वेश्चंस भेजिए, जो पॉसिबल होगा मैं आंसर करूंगी। कुछ लोगों को मैं बताना चाहूँगी कि जब आप अपनी पूरी date of birth, mobile number सब भेज देते हो तो फिर तो ये कुंडली ही बनाने वाला काम हुआ। तो please do not send the whole thing on a comment section, क्योंकि मैं वहाँ पे अगर आपकी कुंडली देखने लगूंगी तो फिर मेरे जॉब का क्या होगा, राइट? तो प्लीज़ आप उसके लिए मुझे INSTAGRAM पे कंसल्ट करेंगे। INSTAGRAM से आप पेमेंट कर सकते हैं और वहाँ से आपको कॉल पर फिर सारी डिटेल्स ले ली जाएगी। फाइव इन वन कॉम्बिनेशन यानी फाइव इन वन एनालिसिस का हमारा ऑलरेडी एक चल रहा है ऑफर अभी, जिसे आप उठा सकते हैं टिल वैलेंटाइंस। उसके बाद इसके चार्जेस हाई हो जाएंगे, जिसमें आपको मिलती है आपकी पूरी कुंडली एनालिसिस, उसका पीडीएफ, आपके नेम NUMEROLOGY, फिर उसका भी पीडीएफ, उसके बाद आपको रेमेडीज़ मिलती हैं जो हैंड रिटन होती हैं, आपकी mobile numerology और नंबर सजेशंस प्रोवाइड होते हैं, करेक्ट पेयर बना के मिलती है आपको, आपका पर्पस ऑफ mobile number समझा जाता है और सब कुछ प्रॉपर कंसल्टेशन में यानी थ्री कंसल्टेशन फ्री मिलती है आपको। इसके बाद भी मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं कम से कम अपने सभी क्लाइंट से छः से आठ महीने तक जुड़ी रहती हूँ, तब तक उन्हें कोई भी दिक्कत आती है मैं उनके साथ हमेशा सपोर्ट करती हूँ। सो, उम्मीद करती हूँ कि आप इस वीडियो को लाइक करेंगे और अगर आपके mobile number में बहुत सारे एट नज़र आ रहे हैं तो उनका या तो रिस्पेक्ट कीजिए या उनकी रेमेडी कीजिए या उन्हें रिमूव कीजिए। इनमें से इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, आपको ये करना ही पड़ेगा एनी हाउ। <laughs> सो आज के लिए इतना ही और इसी तरह अपने अपने प्रश्न भेजिए। और Saturn को लेकर मैं एक चीज़ और बोलना चाहूँगी कि Saturn is a very beautiful planet, लेकिन Saturn को जिनके डेट ऑफ बर्थ में एट, सेवनटीन एंड ट्वेंटी सिक्स है, वो जो मैंने रेमेडी बोली है वो ज़रूर ज़रूर करें, तभी उनको लाइफ लॉन्ग जो है उनकी लाइफ ईजी रहेगी। और थोड़ा सा फ्लेक्सिबल बने, यानी अपने बुध ग्रह का साथ लें, हेल्प लें, जिससे क्या होगा, अगर आप फ्लेक्सिबल होते हैं, कम्युनिकेटिव होते हैं, सही जगह पे बोलते हैं तो आपकी वैल्यू बढ़ती है। तिल का तेल का सेवन करें, खाने में भी लगाने में भी बहुत जल्दी हेल्प मिलेगी, क्योंकि शनि महाराज को तिल का तेल बहुत पसंद है। साथ में वो लंगड़ा कर चलते हैं, है ना, क्योंकि वो उनका पैर तोड़ दिया गया था, उसके ऊपर भी एक कहानी है छोटी सी। और वो सूर्य के नाजायज़ औलाद माने जाते हैं, इसलिए सूर्य से उनकी नहीं बनती है। इसलिए शनि वाले लोगों को, शनि जितने भी Saturn वाले लोग होते हैं उनको अक्सर सूर्य वाले लोग यानी एक, दस, उन्नीस या अट्ठाईस वाले लोगों के साथ प्रॉब्लम हो जाती है। <laughs> तो अक्सर उनकी शादियां डिस्टर्बिंग रहती हैं। तो अगर आपका पेयर ऐसा है तो मुझे कमेंट कीजिए और मुझसे कंसल्टेशन जल्दी से जल्दी लेकर उसकी रेमेडीज़ करके उसे सॉर्ट आउट करें, क्योंकि marriages are made in heaven, unfortunately it is broken on earth. So don't break your marriage. Marriage is a very beautiful relationship, please maintain it and जल्दी से जल्दी अपनी लाइफ को मज़ेदार बनाइए। Connect with me. Bye bye, Radhe Radhe.